जिन्दगी से फॉर्मूले या आदर्श या विचार धाराएं बनाने की कोशिश मत कीजे भागीदारी लेने के अलावा कोई रास्ता नहीं है मैं आप से सिर्फ ये कह रहा हूँ कि आप जो मर्जी आई कीजे और जो लोग आत्मग्यान के पीछे पड़े हैं थोड़ा रिलाक्स कीजे मेरी जिन्दगी में चाहे बाद बिजनेस की हो या शादी की या बच्चों की परवरिश की या मेरे करियर के फैसलों की मुझे कैसे पता चलेगा क्या चीज़ काम करती है आप शादी शुदा हैं और जानना चाते हैं क्या काम करेगा देखे आपको भगवान जैसा होना पड़ेगा कि आप साइलिंट पार्टनर हो ये तभी काम करता है बिल्कुल जैसे भगवान होते हैं दूसरा जो चाहे करे बस भगवान की तरह होना सीख जाएए कभी भी किसी चीज में दखल मत दीजिए हर रोज सुबह सुबह हर तरह के बेवकूफ आपको बताएंगे कि आज आज आपको क्या करना चाहिए आप बस सुनिए बिल्कुल भगवान की तरह तब शादी कारगर रहेगी आपका व्यवसाय शायद इससे न चले देखिए आप इसे गलत समझ रहे हैं आप इसे एक तरह का नैतिक मूलियों का सिस्टम बनाने की कोशिश कर रहे हैं आप इसे एक अपनी फिलोसफी बनाना चाह रहे हैं मैं वही करूँगा जो कारगर होता है अब आपने एक कसम खा लिए मैं वही करूँगा जो काम करता है अब आपको यही नहीं पता कि वो क्या है जो काम करता है क्योंकि कौन सी चीज कारगर होगी ये कसम खाने से नहीं पता चलेगा ना किसी की आग्या से क्या कारगर रहेगा खुद पर लगातार ध्यान देने और विक्सित होने से पता चलेगा है न? हलो? वही चीजें जो आपने पहले की थी कैसे आपने उन्हें कारगर बनाया था कैसे दस साल पहले आपने एक अनाडी की तरह कुछ कर दिखाया था आज वही चीजें शायद आप बड़ी आसानी से कर लेते हैं ऐसा है की नी? या शायद आज आप कोई कामनाडी की तरह कर रहे हो पर शायद आप पहले उसे अच्छे से करते हो दोनों में से कोई एक जैसा भी आपका विकास हुआ हो तो क्या काम करता है? इसका कोई फार्मूला नहीं है ये इंसान के विकास की प्रक्रिया है जो हमें उस तर तक ले जाती है जहां चीजें जीवन के हर पहलू पर कारगर होती है ये कुछ ऐसा मालूम पढ़ता है जैसे आप अभी-अभी कोई आपकी सेल्फ हेल्प वाली किताब पढ़ कर रहे है नहीं, मैं सेल्फ हेल्प वाली किताब नहीं हूँ वो करो जो काम करता है आपकी जो मर्जी आए किजिए मुझे क्या दिक्कत है? पर कुछ ऐसा करने का क्या मतलब है जो काम ही नहीं करता? मैं आपको ये नहीं कह रहा कि आपको वही करना चाहिए जो काम करता है आपकी जो मर्जियाए कीजिए लेकिन अपने जीवन के लिए कीजिए क्योंकि आपका समय सीमित है वो करने का क्या मतलब है जो चीज काम ही नहीं करती या तो आपके लिए ये काम करे या आपके आसपास के लोगों के लिए काम करे अगर ना ये आपके लिए ना आपके आसपास के लोगों के लिए काम कर रहा है तो ऐसा काम करने का क्या मतलब है ऐसा हुआ कुछ सैनिक, कुछ अमेरिकी सैनिक डूटी पर निकल रहे थे तो उन में से एक ने दूसरे से कहा तुम स्टीव की पत्नी को जानते हो उसने त्री मस्कीटियर किताब पढ़ी और उसने तीन बच्चों को बैदा किया उसने बुला, हे भगवान, मेरी पत्नी तो एक राष्टर का जन्म पढ़ रही है अब मैं क्या करूँ यह ऐसे काम नहीं करता तो इसे कोई पॉलिसी या फिलोसफी मत बनाईए मैं वही करूँगा जो कारगर होता है देखे, बस यह समझने के लिए कि क्या कारगर होता है इसके लिए बहुत ध्यान देना पड़ता है यहां तक के छोटी-छोटी चीज़ों पर भी, है न? हलो? कोई छोटा सा काम जैसे बॉल को मारना या बॉल को सीधा किक करना आपको पता है? इसमें कितनी महनत लगती है? अगर कोई खिलाडी जो बॉल को जहां चाहे वहां ले जा सकता हो वाह! पूरी दुनिया उसकी पूजा करती है सिर्फ इसलिए क्योंकि वो बॉल को किक करता है? हाँ या न? क्योंकि लोग ये समझते हैं कि इसमें कितनी महनत लगती है कोई उसकी पूजा इसलिए नहीं कर रहा है क्योंकि वो बॉल को किक मारता है बल्कि इसलिए क्योंकि लोग जानते हैं कि इसमें कितनी महनत लगती है हैंकि नहीं? लोग देख सकते हैं कि ऐसा बनने में कितनी महनत लगी है कि वो एक गेंड को वैसे मार पा रहा है जैसे वो मारता है उसमें कितनी महनत लगी है उसकी पूरी जिंदगी लग गई है तो हर चीज़ से फिलोसफी और पॉलिसी मत बनाये या खुद को आग्या मत दे दीजे मैं वही करूँगा जो काम करता है यह अच्छी आग्या है पर अब आपको यही नहीं पता कि क्या काम करता है नहीं नहीं आपको जागरुक रहने की और खुद को हर चीज में जोकने की जरूरत है अगर आप बस इतना ही सीख जाएं कि आप ये नहीं तै करेंगे कि क्या महत्वपूर्ण है और क्या महत्वपूर्ण नहीं है मैं यहाँ आने से ठीक पहले नई दिली में नदी अभियान की रैली बोर्ड मीटिंग में था CII जो की भारतिय उद्योग परिसंग है उनके बोर्ड ने भी नदी अभियान में हिस्सा लिया क्योंकि वे देख रहे हैं कि इसे आगे कैसे बढ़ा जाए क्योंकि धीरे धीर लोगों को पता चल रहा है कि ये क्या है जो प्रस्तुत किया गया है हर कोई इसका हिस्सा बने की कोशिश कर रहा है हमारा एक प्रतिष्टित बोर्ड है Worldwide Life Fund के CEO हैं सबसे उचे पदों के जल विशिशग्य हैं और सबसे बड़े किसान के उत्पादक संगठन के लोग हैं और हमारे साथ सर्वोच नियाले के एक नियाए धीश भी हैं ये बहुत ही प्रतिष्टित बोर्ड है और जब ये कावेरी कॉलिंग परियोजना के बारे में बातें चल रही थी हर सवाल के लिए खासकर कुछ विशिशग्य थे जिनके पास सवाल थे और वो पूछ रहे थे मैं सहचता से उन्हें बता रहा था कि क्या करना है वो बले सद्गुरू आपको ये सब चीज़ें कैसे पताएं मैंने कहा मेरे शुरवाती बचपन से ही मैं बिना किसी उद्देश शिके बस इधर उदर घुमता रहा बेवजा बिना किसी उद्देश शिके मैं बस जंगलों में और नदियों के आसपास यहां महां बटकता रहा पर मैंने हर चीज़ पर पूरा ध्यान दिया हर पौधे पर, हर कीडे पर, हवा पर, नमी पर, पूरी व्यवस्था पर, सब पर जो कभी बेवजा बटकना था आज वो दिल दहला देने वाला ज्यान बन गया जो कि किसी कमभख्त किताब में नहीं लिखाए पहली बार कोई पूरी तरह से समझ में आने वाली बात कह रहा है ना कि किसी किताब से ये बस बेमतलब का भटकना था जब मैं एक बच्चा और फिर युवा था मैं बस इधर उदर भटकता रहा बिना किसी उद्देश के तो भले ही ध्यान उद्देश हीन हो पर आप ध्यान दिये बिना नहीं जी सकते हैं ना हलो तो बस ये एक काम कीजिए ये भिदभाव करना बन कीजिए कि क्या महत्वपून है क्या नहीं अगर आप हर चीज़ पर बिलकुल उतना ही पूरा ध्यान दें तो आप देखेंगे कि क्या चीज़ करना सही है ये बहुत ही सौभाविक प्रक्रिया है पर आपने पहले ही तेह कर लिया है कि क्या महत्वपून है क्या नहीं है आप कैसे विक्सत होंगे कि क्या करना सही है आधी दुनिया आपने पहले ही नकार दिये क्योंकि वो महतवपूर नहीं है आप सिर्फ तभी ध्यान देते हैं जब आप किसी दूसरे को भी तभी ठीक से देखते हैं जब वो आपके किसी मतलब के हो नहीं, मैंने हर चीज़ को देखा पूरी तरह हर जीव को हर चीज़ को, हर कंकड, हर पल को पिर्थी पर जो भी हो रहा था आसपास का माहौल सब कुछ पढ़ाई की तरह नहीं बस इसलिए क्योंकि मेरे पास आँखें थी और मुझ में लगातार ध्यान देने की शमता थी तो मैंने हर चीज़ पर ध्यान दिया आज वो कह रहे हैं, ये कमाल की चीज़ है मैं बस हसरा था और मैंने कहा देखे, मैं बस लक्षीन होकर भटकता था और लोग सोचते थे, मैं बस आवा रहा हूँ पर अब ये लक्ष हीन आवारा गर्दी की वज़े से कितना सारा फाइदा हो रहा है क्योंकि इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप क्या कर रहे हैं छोटी चीज़े हैं, बड़ी चीज़े हैं अगर आप पूरी तरह से शामिल हैं बिल्कुल शामिल तो आप देखेंगे कि आपको पता चल जाएगा कि क्या करना सही होगा आप बिना किसी भागीदारी के जीने के कोशिश कर रहे हैं यही कारण है कि आपकी नहतिकताएं हैं, आपके आदर्श हैं आपके पास विचारधाराएं हैं, आपके मूल नहां, आपके पास नीतियां हैं, आपके पास आग्याएं हैं क्योंकि आप यहां दिना किसी भागीदारी के जीने की कोशिश कर रहे हैं। आपको ready-made formula चाहिए कि क्या करना सही है। ये मत करना, वो मत करो, ये करना गलत है। ऐसी सीखों से दुनिया ठीक हो पाई है, मैं पूछता हूँ। हर स्कूल जाने वाले बच्चे को पता होता है कि क्या करना सही है। में बस पूरी भागीदारी की जरूरत होती है, बेल अगाम भागीदारी, बिना भेदभाव के, कि कौन कौन है, कौन क्या है, बस हर उस चीज से पूरी तरह जुड़ जाईए, जिसके साथ आप अभी संपर्क में हैं. अगर आप ये एक काम करेंगे, तो आपकी बुद्धी के स्तर के अनुसार और प्रकृति को भी साथ देना चाहिए, इन सब चीजों से आपको पता चल जाएगा कि सबसे बहतरीन काम क्या है, बेशक आपके अपने द्रश्टिकून के हिसाब से, देखे फिलहाल, अगर आप ए किसी विशेश स्थिती में कुछ कर सकता है, वो आपके लिए सही काम नहीं होगा, है न? आपको पता होना चाहिए कि किसी स्थिती में आपके लिए क्या करना सही है, आप वो नहीं कर पाएंगे जो कोई दूसरा करता है, आपको वो चीजें बहतरीन तरीके से करना आना चाह ये जो आप कर सकते हैं, यही आपके लिए सही काम है, आप किसी और की तरह कुछ करने की कोशिश मत कीजे, जिस पल आपने ये तै कर लिया कि क्या करना सही है, तब यही प्रॉब्लम आईगी, नहीं, कोई ready-made समाधान नहीं होता, भागीदारी, भागीदारी के लावा कोई र चाते हैं, तो आपको भागीदारी चाहिए, आप चाहे जो मर्जियाय करें, क्या आप इसे आने वाले महिनों में पूरी भागीदारी के साथ करेंगे, देखिए, मैं सच में बहुत अच्छा गुरू हूँ, ओके, मैं सच में एक अच्छा गुरू हूँ, क्यूंकि मैं कोई जो आया वो आपको हमेशा ये बताने की कोशिश करता रहा यही चीज करनी चाहिए मैं आपको बस ये कह रहा हूँ आप चाहे जो मर्जियाए कीजे पर अच्छे से कीजे और ऐसा बिना भागीदारी के नहीं हो सकता है न? चोटी चीजें, बड़ी चीजें पूरी भागीदारी से यानि हर वो चीज जो आप करें आप ये फर्क न करें कि क्या छोटा है और क्या बड़ा देखे जब मैंने शिट कहा तो आप हसने लगे ओके? तो मत कीजे अगर आपको लगता है कि शिट करना ज़रूरी नहीं है और अगर आपको लगता है ये गंदी चीज है तो आपको ये नहीं करना चाहिए मैं कह रहा हूँ कि ये भेदभाव मत कीजे कि क्या गंदा है और क्या पवित्र यही वो चाभी है क्योंकि भागीदारी का मतलब बिना पक्षपात कि ये शामिल होना भी है जैसे ही आप कहते हैं ये पवित्र है वो गंदा है आप गंदी चीज के साथ शामिल हो सकते हैं हलो आपको कब्ज हो जाएगी हाहां और फिर कुछ काम नहीं करेगा तो 2019 पूरी भागीदारी का साल है बिना पक्षपात के भागीदारी का कामों में पक्षपात का नहीं है बिना पक्षपात के भागीदारी का क्या आप एक खर्पतवार को एक खर्पतवार को जो भाहर होती है को उतनी ही भागीदारी के साथ देख सकेंगे जैसे आप अपने भच्चे को देखेंगे आपको बस इतना ही करना है जो लोग आत्मग्यान के पीछे पड़े हैं, ज़र रिलाक्स कीजिए और आप जो कुछ भी कर रहे हैं उसमें पूरी तरह शामिल हो जाईए, जीवन अद्भुत तरीके से घटित होगा. झाल